हेलो प्रेंट्स, वेल्कम टो माई चैनल, हैंड निटिंग विद अनीता, आज ये देखी मैं 16-17 साल के बॉइज के लिए मैंने ये स्वेटर बनाया है, इसका फर्स्ट पार्ट में मैं नीचे कितने पंदे डाले हैं, कैसे इसको स्टार्ट किया, उसमें मैं आपको अप्लोड कर चुकी हूँ, कंधे तक फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट का मैंने कंधे तक आपको सारा step by step बता दिया आज हम कंधे की घटाई गले की घटाई आगे पिछे से दोनों हम अब आपको आगे बताएंगे इसकी लंबाई होगी मेरी 19 19 19 इंच मुझे करनी है इसकी 20 ये हमारा पच्चा 5.5 फुट के करीब है तो इसलिए हमें स्वेटर इतनी लंबी 20 इंच की कंधे तक हमने करनी होगी लेकिन इस से पहले 8 सलाईया बनाने से पहले मैं कंधे की गटाई करने से पहले इसमें करूंगी गले की गटाई गले की गटाई के लिए हमें फंदे हाफाफ करने होगे कोलर भी नहीं बनानी छोटी सी कोलर बनाऊंगी और पट्टी के उपर जो पट्टी है उस गले को मैंने बनाना है तो इसके लिए मुझे 7 फंदे पट्टी के रखनी है 125 फंदे हैं इसमें 125 फंदों में से मैं 7 फंदे पट्टी के रखूंगी उनको गटाने के बाद मेरे पास बचेंगे 118 फंदे 125 में से 7 फंदे गटा देंगे हमारे पास बचेंगे 118 फंदे एक सो अठारा फंदों को मैं हाफ-ाफ कर लूँगी यानि कि 69 फंदे मैं इधर बना लूँगी 69 फंदे मेरे इस साइड में रहेंगे तो मैं देखती हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आट, नो, दस, तेरा, चोधा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा, उनिस, बीस, इकिस, बाइस, तेईस, चोविस, पची, छबिस, बावन, त्रेपन, चोवन, पचपन, चपन, सतावन, अठावन और ये मेरे 69 फंदे होगे अब साथ फंदे हम यहाँ पर पट्टी के छोड़ देंगे 69 फंदे हमारे इधर रह जाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोधा, पंदरा, सोला, सतरा, ठारा 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 और एक, नतिस, दुनिया थाउन और एक, ये 69 और अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ फंदे हमारे ये पट्टी के हैं ये हम इधर, जो पट्टी हमने उपर रखनी है, हमारे लेफ्ट साइड वाली पट्टी उपर रहेगी, राइट साइड वाली हमारी पट्टी नीचे रहेगी तो left वाली पत्टी जो मैं शुरू में start करा का है, मैंने इस में, इन 7 फंदों को हम इसमें add कर लेंगे यानि इस पत्टी के जो उपर वाली पत्टी के, वो हमारे इसी सलाई में हम add कर लेंगे एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, जैसा मैंने बार्डर बनाया है, उसे वैसा ही हम यहां पर पट्टी को बनाएंगे, छे और यह साथ फंदे हमारे पट्टी के होगे देखे, एक उल्टा, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ फंदे, अब इदर 69 फंदे हमारे इदर हैं अब हम यहीं से, अभी मैंने कंदे की घटाई नहीं करनी, मैंने 10 फंद सलाईया और बनानी है, मुझे 20 इंच की लंबाई करनी है, क्योंकि मैंने आपको बताया, बच्चा लॉंग है, अब यहां से ही हम टन कर जाएंगे, अब यह सीधा फंदा दिख रहा है, तो हम इसे सी इधा बना लेंगे, उतार लेंगे इस फंदे को, उल्टा है, उल्टा बनाएंगे, सीधा है, सीधा बनाएंगे, उल्टा, उल्टा बनाएंगे, सीधा, सीधा बनाएंगे, उल्टा, उल्टा बनाएंगे, साथ फंदे छे, और यह साथ फंदे बनाने के पाद, पुरी को हम complete ऐसे ही करेंगे इस तरह हम पत्टि के फंदे बनाते जाएंगे और बाकी फंदे ये दस लाईया हमने ऐसे ही बनानी है इसी एक कलर से इधर वाली रेड से बनाएंगे इसको हम इसी कलर से बनाते हैं तो ये में दस लाईया बना लेती हूं जो उपर वाली पट्टी है, इसी पट्टी में हमें कजभी करना है, कजभी हमने इसी पट्टी में रखना है, तो मैं ये दसलाईयां बनाने के बाद, फिर हम इसमें कंदे की गटाई करेंगे, तो मैं कंदे की गटाई कैसे करूंगी, वो मैं बता देती हैं, तो ये दसलाईय बना लेती है अब देखो मैंने ये आठ सलाईया बनाने के बाद यहाँ और अब इसकी कंदे की घटाई कई है कंदे की घटाई चार तीन दो एक दस पंदे यहाँ पर घटा चुकी हूँ अब यह देखो इस साइड में पट्टी बनती जा रही है इदर हमारी साथ फंदो की पट्टी है और इदर से हमने अब यह गटाई शुरू कर रख़िये इसकी गटाई 4,3,2,1 की गटाई तो मैंने कर दी है अब हमे इदर हमें 15 फंदे गटाने है तो पंद्रा फंदे गटाने के लिए शुरू में देखो इस तरह गटाए जाएंगे भी है अब इमानले हमारा कंदा ऐसे है शुरू में हम नहीं हाँ पर चार गटा दिये फिर हम यहाँ पर तीन गटाएंगे फिर दो गटाएंगे फिर यहाँ एक गटाएंगे उसलाइ हमारी खर ले जाएगे, हम कुछ नहीं गटाएंगे, जो यह मेरा बता रही हूँ तो यह 4 3, 2, 1, 10, 11, 12, फिर यहां पर हम एक गटा देंगे इक-ईक सलाइ राइड साइड बनाने के बाद, यह हम नहीं गटाएंगे, 11, 12, 13 फिर यहां पर एक बार नहीं गटाएंगे एक बार गटा देंगे 14 और इस तरह एक बार यहां नहीं गटाएंगे फिर यहां पर एक गटा देंगे तो इस तरह हमारे 15 फंदे हम 10 फंदे गटाने के बाद एक बार गटाएंगे एक बार नहीं गटाएंगे इस तरह हमारे यहां पर हमने 15 फंदे गटाने यह हम 15 फंदे गटाएंगे तो यह देखिए मेरा गटाने हमने 15 ही होते हैं तो अगर हम यहां शुरू में 5 गटाएं तो उससे हमारी थोड़ी शेप ज्यादा गटाई आ जाती है इस तरह हमारी शेप थोड़ी अच्छी आती है कंदे की साइड तो यह गटा के अब इसकी लंबा तरह हम कजोर करेंगे अब यह हमरी देखिए लंबाई प्टी की लंबाई हमने 2 इंच के करीब कर ली है यह यहां से और यह दो पुने 2 इंच होगी है तो पुने 2 इंच होने पर अब हम यहां पर प्टी को में कज करते हैं कज करने के लिए मैं अभी आपको बता देती हूँ यह देखो अब यहां हमने 3 फंदे बना लिए है अब हम दागे को आगे करेंगे फंदा हमारा उल्टा है अगर हमने बटन बड़े लगाने हैं तो इसमें हम एक बार लपेटा दे देती हैं अगर हमने बटन छोटे लगा करने हैं तो हम सिंगल यहां 몇 से के उल्टे फंद की बजाए दागा आगे करके सिध्धा फंदा बनाएं我 यह देखिए ऐसे सिध्धा फंदा बना लेंगे तो यहां पर हमारी जाली डल गई, ये देखो अब उल्टा सीधा और ये उल्टा अब इतने ही पौने दो इंच के उपर जैसे इतनी लंबाई के इतनी इंच के बाद फिर मैं दूसरा बकज करेंगे हब अब ये हमारा यहां पर कज बन गया है तो अब इसकी मैं यहां की गटाई पूरी कर लेती हूँ 10 बंदे गट गए है अब जो राइट साइड आएगी मैं नहीं गटाऊंगी फिर लेफ्ट साइड आएगी फिर अगली राइट साइड आएगी तब यहां पर मैं गटाऊंगी तो इस तरह एक बार नहीं गटाएंगे, एक बार गटाएंगे, एक बार नहीं गटाएंगे, पांच पंदे हम ऐसे ही करेंगे, तो उससे हमारी शेप बहुत बढ़ी आती है, इसकी अब मेरे को जितने गला नहीं गटा रही, तो इतना मैं इसको सिद्धा बना लेती हूँ, इस साइड में गटाई करती जाओंगी, और जब गले की गटाई करेंगे, तब मैं आगे आपको बताऊंगे, यह अब हमारे कंदे की गटाई, मैंने आपको जैसे बताया था, पंदरा पंदे हमने गटानी है, चार, तीन, दो, एक, फिर उसके बाद एक फंदा, फिर एक ब गटाईंगे, इस तरह करते हमने यहां, पंदरा पंदे यहां तक हमारे पूरे हो गए, इधर हम पट्टी बनाते गई है, इधर हमारी यह कोलर की यह निचे बटन पट्टी बनी है, अब कंदे की लंबाई हमारी यहां पर, यह देखिए, यहां से, यहां तक 7 इंच, आप सेवन इंच होने के बाद अब यहाँ पर हम गले की घटाई करेंगे गले की नेक के लिए तो इसको मेरे ये फंदे निकल गए हैं मैं एक बार इसको डाल लेती हूँ अब हम यहाँ पर सेवन इंच बनाने के बाद यहाँ पर हमारे दो कज किये हमने एक यहाँ नीचे किया था एक यहाँ पर हमने उपर किया है अब तीसरा कज हमारा उपर आएगा जब हम गले की पट्टी बनाएंगे अब हम इसकी गले की गटाई करने के लिए पहले हम पट्टी के जो साथ पंदे है उसे हम अब इस तरह बनाते हुए आए हैं तो इसको हम यहीं छोड़ देंगे पिन में निकाल कर रख लेंगे यही पंदे जब हम गले की पट्टी बनाएंगे तो यह उसमें यही हम उठा दालेंगे इनी फंदों को अब हम यहीं से टर्न कर जाएंगे अब यहां से एक टर्न करने के बाद एक, दो, तीन, च्यार फंदे, च्यार फंदे घटा दिये, अब हम बाकी फंदों को बना लेते हैं तो यह मैं बना लेती हूँ, गले की साइड, अब यह पट्टी के मैंने छोड़ रखे थे 7 फंदे, उसके बाद हमने 4 घटाएं हैं, यहां पर मेरे एक साइड में टोटल 65 फंदे थे, 65 फंदों में से मैंने 15 फंदे यह कंदे में घटाई कर दी, अब हमारे पास बचे 50 फंद में से अब हमने 7 फंदे पट्टी के छोड़ दिये, उपर रखने हैं हमने 30 फंदे, 50 में से 30 फंदे हम रखेंगे, हमारे पास रह जाएंगे 20 फंदे, 20 में से 7 फंदे यह निकाल दिये, अब बच गे हमारे पास 13 फंदे, तो 13 फंदों को हमने 4, फिर 3, फिर 2, फिर 1, और फ तेना फंदे 4, 3, 2, 1, 10 हो जाएंगे, फिर 1, 11, फिर उसके बाद 1, 12, और 1, 13, एक एक हर उल्टी सलाई में आएंगे तो हम ये घटाएंगे, इस तरह में ये 13 फंदे घटाकर फिर आगे आपको दिखाते हूँ, 4, 3, 2, 1, गले की साइट, अब ये देखो मैंने ये 7 फंदे तो टी के जो थे इसको हमने पिन में उतार लिया अब यहाँ पर 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1 करते हमारे पास अब ये को उपर बच गए है 30 फंदे 30 फंदे और हमारे कंदे की लंबाई हो गई है 9 इंच ये देखिए 9 इंच 9 इंच तो लंबाई भी हमारी पूरी हो गई और इसकी हमारी गटाई भी पूरी हो गई है अगर हम एक सलाई और बनना चाहें तो हम इसको बना सकती है अब हम इधर बनाएंगे दूसरा पार्ट दूसरा पार्ट इसका इधर हमारे 65 फंदे थे इधर हमने हाफ हाफ किये थे तो इधर हमारे फंदे कम थे इसकी पट्टी के लिए इसकी पट्टी हमारी आएगी इसके नीचे से तो यह जो हमने देखो यह पिछे से यह पिछे से जो यह साथ फंदे हमने जो इसके लिए हुए है पट्टी के हर एक फंदे में से हम साथ फंदे इसी तरह उठाएंगे तो इसके लिए पिछे से हमें एक्स्ट्रा फंदे अब ये उठाने पड़ेंगे इसकी पट्टी बनाएंगे हम इसी कलर से जिस पट्टी से ये बनी है और बाकी पार्ट हम रेड कलर से बनाएंगे जो हमने कलर यूज किया हुआ है तो मैं एक बार आपको दिखाती हूँ, ये हम कैसे बनाएंगे, ये सिद्धा फंदा, ये देखो, सिद्धा फंदा है, इसमें से एक फंदा, दागा हम यहाँ पर जोड़ लेंगे, इसको हम, और वैसे तो हम साथ फंदे डाल कर और फिर पट्टी बनाएं, तो वो भी हम बार में सील सकते हैं, दो तरीके से कर सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा इसको इस तरह उठा कर ही बनाती हूँ, जो साथ साथ बनती चली जाती है, एक फंदा उठ गया, तीन फंदे उठा लिए, अब हमारे चार, सिद्धे फंदे में से एक पांच, फिर उल्टे फंदे में से एक पांच होगे, अब यहाँ उल्टे फंदे में से, फिर हम एक फंदा उठा लेंगे, छे, और लास्ट में, लास्ट के फंदे में से, एक फंदा यहाँ से उठा लेंगे, यह देखी, अब ये पट्टी से बिल्कुल उसके उसी 7 फंदों की जो पट्टी थी उसी पट्टी के नीचे से हमने 7 फंदे उठा लिए हैं 7 फंदे ये होगे और बाकी हमारे red color से जो ये वह हमारे पास बचे हुए थे 59 फंदे इनको हमने as it is बनाते जाना है जैसे पट्टी हमने ये देखी अब इसके बिलकुल ये नीचे से आगी है इसके पट्टी हमारे बिलकुल सातों फंदे इसके नीचे से आगे है तो हम ये जैसे हमने भी ये सेम बनाया है आठ सलाईयां आप ही बनाएंगे फिर उसके बाद इस साइड में हम गटाई करेंगे जैसे उसमें गटाई करी थी 15 फंदे सेम वही 15 फंदे इसमें गटाएंगे अभी 8 सलाईया हम ऐसे ही बनाएंगे क्योंकि गला हमने पहले गटा दिया था सेम जैसे ये बनाया उसी तरह लंबाई करने के बाद हमने ये बनाई है नापकर लंबाई पट्टी की लंबाई हमने बटन पट्टी हमारी 6 इंच के करीब है तो इसको हमें 6 इंच इसको भी इसी कलर से बना कर और फिर गले की गटाई करेंगे 4 तीन तो जैसे मैंने गटा कर दूसरा हिसा भी त्यार कर लेंती हूं यह अब हमारे दोनों कंदे आगे से दोनों साइड के कंदे बन कर तयार हो गया है गला भी बन के मैंने यह देखो यह पिन में डाल ले हुए है पट्टी के और यह मेरे दूसरी पिन में डले हुए है गले की लंबाई इदर से गर मैं ना पूट तो मेरी 4 इंच है कंधे की हमारी 9 इंच की लंबाई है ये भी हमारी 9 इंच की लंबाई है और ये हमने 4 इंच किया है इसको मैंने बताया था आपको चार तीन दो एक एक करते हमने 30 फंदे रखने उपर इतने हम गठाते चले जाएगे ये हमारे पास 50 फंदे थे 50 फंदों में से 30 फंदे हमने रखे और 20 फंदों को हमने गठाना था तो 7 फंदे तो हमने पट्टी के गठाई फिर उसके बाद 4 तीन दो एक एक करके गठाई बन चाहरा बैक पाल्ट, बैक पाल्ट को देखिए, हमने ये मेरा बैक पाल्ट है, इसकी भी गटाई देख़ के, nine-inch गटाई इसकी भी हमने कंपलीट कर लिए, यह देखूं, यह हमारी nove-inch की गटाई बैक पाल्ट की है, अब हम क्या करेंगे इसमें दोनों को जोडेंगे दस नंबर की सलाई से कंधा बैक पार्ट मैंने सिंपल आपको बताया था सिरफ ये मैंने पठियां डाली है सेम दूरी के उपर और ये पठ्टी डाली है कंधे के साथ फिर हमने यहां पर एक पठ्टी ओर डाल दिया तो ये हमारा बैक पार्ट इसको अब हम जोडते हैं इस कंधे को जोडेंगे ये देखे ये कंधे की साइड है इसका भी हमने उल्टी दोनों हम उल्टा कर लेंगे दोनों को उल्टी साइड से और कंदे कंदे हमारे भार रहेंगे गला अंदर की साइड रहेगा एक दागे को लेंगे अब मैं दिखाती हूँ आपको कैसे जोडते हैं हम ये दो इसे हैं एक फंदा इस इसे का एक फंदा इस इसे का दोनों हें फंदों को हम दो का एक कर लेंग है तो हम पिछले हिस्से वाले फंदे को इस सलाई में लेकर आगे वाली सलाई में ले लेंगे और यहां पर दोनों का एक करतेंगे पिछे वाले फंदे को इसके उपर से उतार देंगे पिछे वाले फंदे को उठा के अगली सलाई में ले आते हैं दो का एक करेंगे पिछे व उपर से उतारती इस तरह मैं दोनों कंदों को जोड लेती हूँ जोडने के बाद फिर मैं गले के फंदे उठाऊंगी तो मैं इसको बताती हूँ कैसे हमने फंदे उठाने हैं और कितने कितने फंदे उठाएंगे ये 30-30 फंदे इस साइड के बैक पार्ट में मेरे 125 फंदे थ 15 फंदे जैसे हमने आगे घटाए हैं 15 फंदे एक साइड से 15 फंदे दूसरी साइड से दोनों साइड से 30 फंदे घट गए 125 में से 30 फंदे घटने के पाद हमारे पास बच गए 95 फंदे 35 फंदे मैं इस साइड के कंदे में जोड़ूंगी 30 30 फंदे आगे हमने फ्रंट में 30 रखे हैं तो 30 के 30 फंदे पीछे वाले हिस्से से जोड़ेंगे तो 30 और 35 फंदे मैं से 60 फंदे चले जाएंगे हमारे पास बचेंगे 35 फंदे बैक साइड में बचेंगे 35 फंदे वो 35 फंदे मैं एजटीज रखोंगी अगर हम उन्हें बंद करना चाहें तो हम उन्हें बंद भी कर सकते हैं पीछे वाले फंदों को रखें तो हम रख भी सकते हैं अपनी अपनी मर्जी के उपर पर मैं रख लेती हूँ वो ही फंदे फिर हमारे कले में काम आजाती हैं तो यह मैं अभी इनको बंद कर लेती हूँ और यह जादा हम tight भी नहीं रखेंगे जादा हम ढिला भी नहीं रख करेंगे इसको बिलकुर normal हाथों से जादा ढिले करेंगे तो कंदा हमारा लटकने लग जाएगा और अगर हम tight करते हैं तो हमारा खिजाओ करने लग जाता है तो ये मेरे एक साइड के बंद होने वाले हैं दूसरी साइड को भी बंद कर लेती हूं 35 या 36 फंदे जो भी हमारे पास पीछे बचते हैं उन्हे हम ऐसे कैसे रखेंगे और बंद करें तो भी उन्हें हम ढिले-डिले हातों से, टाइट हातों से करेंगे तो हमारा पर पिछे से कंदा खिचने लग जाएगा, गले की तरफ से हमारे खिचाव आएगा, तो उन्हें भी हम बंद करते विए, जैसे हम डिले हातों से इसे कर रहे हैं, कंदे की गठाई, इसी तरह उसकी भी गठाई हम डिले डिले हातों से ही करेंगे, ये हमारे एक साइ का कंदा बंद हो गये एक साइड से हमने इसको बंद कर दिया ये फ्रण्ट साइड से देखो ये हमारा फ्रण्ट साइड इसको हमने देखो फंदे से फंदा मिलाकर इतने अच्छी सफाई से ये जुड़ गया अब हम इसे 35 फंदे हैं इन्हें हम उतार लेते हैं और फिर पिछे का फिर ये दूसरा हिस्सा जो है हमारा उससे हम इसको उल्टा करके इस साइड से ऐसे जोड़ते के तो मैं जोड़कर फिर त्यार करती हूँ आज की वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगी इसमें कितने फंदे गले के बारे में जो कितने फंदे उठाने हैं इसके डिटेल हम कल बताऊंगे वीडियो अगर जादा लंबी हो जाती है तो हमें अपलोड करने में दिक्कत आती है इसलिए मैं छोटी-छोटी वीडियो बना के दिखा रही हूँ इसका थर्ड पार्ट फर्स्ट पार्ट कर डाल दिया था आज यह हमारा सेकिंड पार्ट है और कल मैं इसका थर्ड पार्ट डालूँगी गले में कितने फंदे उठाने है इसकी डिटेल हम कल बताएंगे और इसकी बाजू के बारे में भी अगली नेक्स्ट वीडियो में मैं डालूँगी तब तब के लिए बाबाई